हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं उस सबसे बड़े रीज़न के बारे में जो कि आपके digestive system को कमज़ोर बनाने का काम करता है और आपके अंदर digestive problems जैसे कि गैस है, अफारा है या एसिडिटी है या बदहज़मी है, इस तरह की प्रॉब्लम्स को क्रिएट करने का कारण बनता है। ये एक ऐसा रीज़न है दोस्तों जिसके बारे में ज़्यादा लोग बात नहीं करते हैं, आपको नहीं बताते हैं। इसके साथ साथ इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस तरह की प्रॉब्लम्स से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, खाने को डाइजेस्ट करने के लिए चार सबसे मेन चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ है सलाइवा जो कि हमारे मुंह के अंदर होता है। दूसरी चीज़ है गैस्ट्रिक जूसेस जो कि एक एसिड की शक्ल में होते हैं हमारे स्टमक के अंदर। तीसरी चीज़ है बाइल जूस जो कि हमारे लीवर से और हमारे पित्ते से निकलता है। और चौथी चीज़ होती है पैनक्रियाटिक एंजाइम्स जो कि पैनक्रियाज से निकलते हैं। ये चार वो मेन चीज़ें हैं जो कि हमारे खाने को पूरी तरह से डाइजेस्ट करती हैं। जब हम खाना खाना शुरू करते हैं तो हमारे मुंह से ही हमारा डाइजेशन जो है वो शुरू हो जाता है। जब हम खाने को चबाते हैं और उसमें सलाइवा मिलता है तो सलाइवा के अंदर कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो कि हमारे खाने के अंदर मौजूद स्टार्च को सिंपल शुगर्स में कन्वर्ट कर देते हैं। यानी किसी हद तक जो डाइजेशन है वो आपके मुंह में ही शुरू हो जाता है। इसके बाद जो खाना है वो पहुंचता है आपके पेट के अंदर यानी आपके स्टमक के अंदर, और स्टमक के अंदर खाना जाने के बाद वहाँ पे रिलीज़ होता है गैस्ट्रिक जूस जो कि एक तरह का एसिड होता है। ये एसिड बेसिकली हमारे खाने को गलाने का काम करता है और बहुत सारे ऐसे मिनरल्स हमारे खाने के अंदर होते हैं जो इस दौरान हमारे digestive system में एब्जॉर्ब होते हैं। इसके बाद जो खाना है दोस्तों वो गल जाता है और वो पहुंचता है छोटी आंत के अंदर यानी ड्यूोडेनम के अंदर। और यहाँ पर दो मेन चीज़ें होती हैं जो कि हमारे खाने को पूरी तरह से डाइजेस्ट कर देती हैं। पहली चीज़ होती है बाइल जूस और दूसरी चीज़ होती है पैनक्रियाटिक एंजाइम। बाइल जूस आपके खाने में मौजूद फैट्स को डिसॉल्व करता है और उसको डाइजेस्ट करने में आसानी पैदा करता है, और जो एंजाइम्स आपके पैनक्रियाज से निकलते हैं ये आपके खाने में मौजूद अलग अलग तरह की चीज़ें जैसे कि प्रोटीन्स हैं या कार्बोहाइड्रेट्स हैं या फैट्स हैं, इनको डाइजेस्ट करने में मदद करते हैं। इन चारों ही चीज़ों में से दोस्तों अगर कोई एक चीज़ भी मिसफंक्शन करने लगे यानी पूरी तरह से काम ना करे या उसमें कोई इम्बैलेंस हो जाए तो इसका डायरेक्ट असर आपके digestive system के ऊपर पड़ता है। एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझनी दोस्तों वो ये कि छोटी आंत के अंदर जो पैनक्रियाटिक एंजाइम्स निकलते हैं और जो बाइल जूस निकलता है, इन दोनों ही चीज़ों को रिलीज़ होने के लिए आपके पेट का यानी आपके स्टमक का जो पीएच है वो एसिडिक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके स्टमक के अंदर एसिड पूरी तरह से नहीं बनेगा तो उसकी वजह से ये दोनों ही चीज़ें जो हैं पूरी तरह से रिलीज़ नहीं होती हैं, स्टिमुलेट नहीं होती हैं।
जिसका सीधा असर आपके डाइजेशन पे पड़ता है और वो इनकम्प्लीट ही रह जाता है। लेकिन होता क्या है कि जब भी हमें कोई digestive problem होती है तो हम बिना कुछ सोचे समझे सबसे पहले एंटासिड्स का इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। ये एंटासिड्स वक्ती तौर पे तो हमें आराम दे देते हैं, लेकिन इन द लॉन्ग रन अगर हम इनको यूज़ करते रहते हैं तो उसकी वजह से हमारा जो digestive system है वो कमज़ोर होने लगता है और डाइजेशन इनकम्प्लीट ही रहने लगता है, जिसकी वजह से अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स हमारे अंदर आने लगती हैं। एंटासिड्स का ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से आपके अंदर एक और digestive problem है जो कि कॉमनली देखी जाती है, जिसको बोलते हैं जी ई आर डी, यानी गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, जिसके अंदर जो आपके पेट का एसिड है वो वापस से आपके खाने की नली में जाना शुरू कर देता है। दूसरा सबसे बड़ा मेन रीज़न जो कि आपके अंदर तरह तरह की digestive problems को क्रिएट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है वो है कॉन्स्टिपेशन। कॉन्स्टिपेशन जब आपको होता है और वो लंबे समय तक रहता है तो उसकी वजह से आपका पेट पूरी तरह से खाली नहीं हो पाता है और आपका जो अपर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है, यानी आपका स्टमक से लेके ऊपर ईसोफेगस तक का जो हिस्सा है, इसके अंदर कंजेशन बढ़ने लगता है। अब सवाल ये आता है कि आप अपने digestive system को कैसे स्ट्रॉन्ग बनाएंगे और इस तरह की अलग-अलग digestive problems से कैसे अपने आप को बचाएंगे और परमानेंटली इस तरह की चीज़ों से छुटकारा पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई ऐसा रेडीमेड प्रोडक्ट मिल जाए जो कि आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करे, आपके digestive system को स्ट्रॉन्ग बनाए और आपको अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स जैसे कि एसिडिटी है, bloating है या कॉन्स्टिपेशन है या indigestion है, इस तरह की प्रॉब्लम्स से बचाए, तो एक बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक प्रोडक्ट आज मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ, जिस प्रोडक्ट का नाम है बैद्यनाथ वनसार गट रिलीफ। ये एक बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक चूर्ण है जिसके अंदर आपको छः आयुर्वेदिक हर्ब्स मिलती हैं। इसके अंदर आपको मिलता है दोस्तों सेना लीव्स, अजवाइन इसके अंदर आपको मिलती है, अमलतास इसके अंदर आपको मिलता है, छोटी हरड़ इसके अंदर आपको मिलती है और मुलेठी भी मिलती है। ये सभी जितनी भी हर्ब्स हैं ये आपके digestive system के लिए बहुत बढ़िया तरीके से काम करती हैं। स्पेसिफिकली अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है या अगर आपको एसिडिटी रहती है या bloating की शिकायत रहती है, यानी अफारे की शिकायत आपको रहती है, या आपका जो digestive system है वो कमज़ोर हो गया है, तो इन सभी चीज़ों में आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर आपको फाइबर कंटेंट बहुत ज़्यादा मिलता है और ये नॉन हैबिट फॉर्मिंग प्रोडक्ट है, यानी इसकी आपको आदत नहीं पड़ती है और आपके digestive system के ऊपर इसका कोई निगेटिव इफेक्ट भी नहीं आता है। ये एक बहुत ही सेफ प्रोडक्ट है दोस्तों, जो कि पूरी तरह से शुगर फ्री है। तो अगर आप डायबिटिक हैं तो उस केस में भी आप इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट को आप ज़रूर ट्राई करिए एंड I am sure कि आपके digestive system को हेल्दी बनाने में और कॉन्स्टिपेशन को दूर करने में, एसिडिटी को दूर करने में ये आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। इस प्रोडक्ट की डोजेज भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आपको सिर्फ रात को सोते समय पाँच से दस ग्राम इस पाउडर का लेना होता है एक ग्लास गुनगुने पानी के साथ। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेस करना चाहते हैं तो उसके सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और पिन कमेंट में भी मिल जाएंगे, तो वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ, कुछ ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जो आपको बहुत गौर से सुनना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और यकीन मानिए, अगर इन टिप्स को आप अच्छी तरह से फॉलो कर लेंगे और इनको समझ लेंगे तो आपको कभी भी कोई digestive problem फेस करनी नहीं पड़ेगी।
तो सबसे पहली चीज़ और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आपको हमेशा खाना जब भी खाना चाहिए तो पूरी अच्छी तरह से चबा चबा कर खाना चाहिए। हम अक्सर सुनते हैं, हमारे बड़े बूढ़े हमसे कहते हैं कि अच्छी तरह से चबा चबा कर खाओ, लेकिन इन चीज़ों को हम अक्सर हवा में उड़ा देते हैं। लेकिन दोस्तों साइंटिफिकली भी ये बात सिद्ध है कि अगर आप अच्छी तरह से अपने खाने को चबाते हैं तो उसकी वजह से सलाइवा अच्छी तरह से आपके खाने में मिक्सअप हो जाता है और आपका काफ़ी हद तक जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो आपके मुंह में ही होना शुरू हो जाता है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि आपको हमेशा जब भूख लगे और जितनी भूख लगे उतना ही खाना खाना चाहिए। अक्सर हम लोग बिना भूख के भी खाना खा लेते हैं या फिर भूख से ज़्यादा खाना भी खा लेते हैं। ओवर ईटिंग करने की वजह से क्या होता है कि हमारा स्टमक जो है वो ज़्यादा एसिड रिलीज़ करने लगता है, क्योंकि ज़्यादा खाने को पचाने के लिए ज़्यादा एसिड की ज़रूरत पड़ती है। जब ये ज़्यादा एसिड हमारा जो स्टमक है वो रिलीज़ करता है तो उसकी वजह से हमें हाइपर एसिडिटी की शिकायत हो सकती है, हमारे स्टमक के अंदर अल्सर्स भी हो सकते हैं और हमारे स्टमक के अंदर सूजन भी आ सकती है। तीसरा टिप यह है कि आपको दिन भर में कम से कम एक से डेढ़ लीटर पानी ज़रूर पीना चाहिए। पानी हमारे digestive system के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। डाइजेशन के प्रोसेस के लिए आपको पानी की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर आप पानी कम पियेंगे तो उसकी वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, उसकी वजह से आपके अंदर एसिडिटी भी हो सकती है और उसकी वजह से आपके अंदर indigestion भी हो सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट यह है दोस्तों कि आपको हमेशा प्रोसेस्ड फूड्स से और तली भुनी चीज़ों से बचना चाहिए। स्ट्रेस से आपको बचना चाहिए। जितनी कम से कम स्ट्रेस आप लेंगे, जितना अच्छे माहौल में आप रहेंगे, जितना खुश रहेंगे, उतना ही आपका digestive system भी हेल्दी रहेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको एक्सरसाइज रेगुलरली ज़रूर करनी चाहिए। जो लोग कम एक्सरसाइज करते हैं या कम चलते फिरते हैं उनके अंदर कॉन्स्टिपेशन की बहुत एक आम समस्या देखी जाती है। तो अगर आप रेगुलरली एक्सरसाइज करेंगे तो उसकी वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होगा और आपको भूख भी अच्छी लगेगी और आपका digestive system भी हेल्दी बना रहेगा। अगर आपको भूख कम लगती है और आपका डाइजेशन कमज़ोर है तो उसके लिए एक बहुत ही आसान सा नुस्खा भी है जो कि आप आजमा सकते हैं। इस नुस्खे के लिए आपको चाहिए होगा अदरक, इसके साथ आपको चाहिए होगा नींबू का रस और थोड़ा सा आपको चाहिए होगा काला नमक। आपको क्या करना है, आपको एक चम्मच यानी करीब पाँच ग्राम कसा हुआ अदरक लेना है और उसके अंदर थोड़ा सा नींबू का रस मिला लेना है। इसके अंदर आपको डालना है एक चुटकी के करीब काला नमक और इसको खाना खाने से आधा घंटे पहले आपको लेना है। इसको लेने से आपकी भूख भी बढ़ेगी और आपका डाइजेशन भी इम्प्रूव होगा। इसके अलावा अगर आपको एसिडिटी और bloating की शिकायत यानी अफारे की शिकायत रहती है तो उसके लिए भी एक बहुत बढ़िया नुस्खा है जो कि आप नोट कर सकते हैं। इस नुस्खे के लिए आपको चाहिए होगी 25 ग्राम पिसी हुई सौंठ, 25 ग्राम पिसी हुई अजवाइन, 25 ग्राम पिसा हुआ काला नमक और 5 ग्राम आपको चाहिए होगी हींग। इन सभी चीज़ों को आप आपस में मिला लीजिए और एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर इसको स्टोर करके रख लीजिए। इसमें से आधा चम्मच आपको खाना खाने के बाद दिन में दो टाइम लेना है पानी से।
इससे आपकी एसिडिटी की प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी और आपको indigestion की शिकायत या अफारे की शिकायत भी नहीं होगी। मुझे उम्मीद है आज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने आज कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.